दोस्तों तो आज मैं श्रीनगर में था तो सोचा आप लोगों को आज में श्रीनगर रेलवेस्टेशन दिखा दूँँ नेकर सानु विल्डिंग है यह श्रीनगर रेलवेस्टेशन की है और यह देखिए भाईज़ाब यह कुछ है कुछ पार्किंग टाइप है कुछ लोग रहते होंगे यहां पर ऐसा है और यह देखिए इस टाइम पर श्री नगर में बामोश्किल अठारा बाइस डिगरी टैंपरेचर है तो फैर के बारा बज रहे हैं पहले आप लोग अभी सोचते होंगे कि जम्मु किश्मिर की दो-दो समर केप्टल विंटर केप्टल लला को ह जरूरी थी क्योंकि इस टाइम जो टैंपरेचर श्री नगर में जम्मु में से कम सकम 20 डिग्री जादा है तो यह मैं बतना चाता हूं और देखिए यह श्री नगर रिल्वे स्टेशन आते कैसे हैं देखिए रिल्वे स्टेशन आने के लिए देखिए आपको पहले आपको बनिहाल आना पड़े और बनिहाल से फिर आपको श्री नगर के लिए ट्रेन मिल जाती है बाकी तो यह कह कि अभी बनिहाल से लेकि जम्मु तक की कनेक्टिविटी ने इसलिए सारा मामला गड़ बड़ा है एक बार वह ब्रिज बन जाए उसके बाद सारी चीजे में अपरेल को साट आउट हो जाएंगी फिर सब बढ़िया हो जाएगा और देखे कलदात को जब में आपे था तो सोटे टाइम रजाई ओड़नी पड़ी थी और अपरेल का महीना है अपरेल के महीने में इतना अच्छा मौसम है तो क्या करें मेरे साथ तो जैसे बद सुलूक तो बारामुला में तो और ही जादा अच्छा होगा रहने के सापसो तियारी जगें बहुत बढ़ी है इसमें तो कोई दोरा आई नहीं है एक नंबर टेंपरेचर महोल अच्छा लगता है सब बढ़ी है मतलब वैसे भली थोड़ी बैंड बजी रहती हो लेकिन नॉर्मली तो ठीक है ऐसा कोई खास दिक्कत है नहीं तो अश्रकरतों आप जब कभी आएंगे तो ट्रेन का भी मजा लेंगे अब श्री नगर से बारामुला तक के लिए भी ट्रेन जाती है आश्रकरतों वीडियो पसंद आई लाई है देन प्रीज दो लाइक्षान सब्स्राइब ज झाल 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 जाँ झाल झाल लाईब झाल जाओग।